कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में निश्चित सभी जानकारी केवल शिक्षित और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस यूट्यूब चैनल से प्राप्त किसी भी जानकारी को निवेश सलाह, वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह, व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
29,500 डॉलर से नीचे कैंडल का क्लोजिंग नहीं चाहिएगा, क्योंकि वरना एक और रेड कैंडल बन सकता है और मार्केट गिर सकती है। दोनों साइड एनालिसिस इसलिए किया है क्योंकि मार्केट साइडवेज जैसा रिएक्शन कर रहा है, क्योंकि एक ही लक्ष्मण रेखा यहाँ पर मैं देख रहा हूँ, ऊपर आ नहीं रहा है, नीचे जा नहीं रहा है। तो आज का कैंडल क्लोज होगा बड़ा तो हमें कुछ आइडिया लग जाएगा। अभी वन साइड करना पॉसिबल नहीं है, अब वीडियो को छोड़ सकते हो यहाँ से, वन साइड एनालिसिस करना पॉसिबल।
जय हिंद दोस्तों। तो आपने यहाँ पर वीडियो क्लिप के अंदर देख लिया, हमने प्रीवियस वीकली कैंडल क्लोजिंग पे एक एनालिसिस किया था, मतलब कि वहाँ पर ऐसा कोई क्लियरिटी नहीं दिया था, कोई वन साइड क्लियरिटी नहीं दिया था, बट एक कंफर्मेशन बिल्कुल दिया था कि कैंडल कहाँ पे क्लोजिंग होगा तो क्या मामला बनेगा, कहाँ से बेरिश बन सकता है, कहाँ से बुलिश बन सकता है। तो जो वीकली कैंडल क्लोजिंग है, हम चाहते थे कि 29,500 डॉलर से ऊपर मिले, बट एग्जैक्ट ऐसा नहीं हुआ है। यहाँ पर हम वीकली कैंडल क्लोजिंग की बात करेंगे तो वीकली कैंडल जो क्लोजिंग हुआ है, वीकली कैंडल तकरीबन 29,250 डॉलर के आसपास काफ़ी सारे एक्सचेंजों के अंदर हमें देखने को मिला है। तो सीधा सीधा मामला बना नेगेटिव, क्योंकि कैंडल इसके ऊपर आके क्लोज नहीं कर पाया है, नीचे क्लोज किया जो कि एक सपोर्ट एरिया था 29,500 डॉलर, नीचे क्लोज किया मतलब कि मामला बेरिश है। और अगेन यहाँ पर मार्केट जो गिरने की अभी भी पॉसिबिलिटी है, आप थोड़ा फंड बचा के रखना, अभी भी जो पॉसिबिलिटी है वो मार्केट 28,200 डॉलर से लेकर 28,400 डॉलर तक की हो सकती है। मतलब कि यहाँ से अगेन 600-700 डॉलर के आसपास गिरावट अगेन हमें देखने को मिल सकती है। मैं इसे डायरेक्ट नहीं बता रहा हूँ क्योंकि नीचे की आप लाइन देखेगा, नीचे लाइन किस तरीके से कनेक्ट हुआ है, आप यहाँ पर देखिएगा एक वेज हमने बनाया हुआ है वीकली टाइम फ्रेम के अंदर। मार्केट जनवरी 2023 से यहाँ से एक बाउंस बैक लेके 24,000 डॉलर गई थी। मार्केट अगेन थोड़ा गिरी, अगेन एक जंप मार दिया 25,000 डॉलर के आसपास। फिर मार्केट में एक डंप आया उन्नीस पाँच सौ, अगेन मार्केट इकतीस हज़ार डॉलर तक गई, मार्केट गिरी, अगेन गई तो इकतीस हज़ार नौ सौ डॉलर के आसपास हमें मार्केट देखने को मिली। वहाँ से बार बार रिजेक्ट होने के बाद मार्केट अगेन वापस घूम रही है। तो ये सभी लाइन यहाँ पर सभी के सभी जो लाइन है, जो पॉइंट है यहाँ पर कनेक्ट हो रहे, तो नीचे का जो पॉइंट है कहाँ पे कनेक्ट हो रहा है वो सीधा कोई भी बता देगा कि पहले यहाँ पर कनेक्ट हुआ, उसके साथ यहाँ पर कनेक्ट हुआ, उसके बाद यहाँ पे, और अब ये वाला सपोर्ट एरिया है। और ये सपोर्ट एरिया एग्जैक्टली हम देखें तो यहाँ पर भी एक मैं लक्ष्मण रेखा देता हूँ सपोर्ट वालों के लिए कि मार्केट 28,000 डॉलर से नीचे बड़े टाइम फ्रेम के अंदर कैंडल क्लोजिंग नहीं करना चाहिए, वरना मामला बिगड़ सकता है। मजबूत सपोर्ट है, एक मेजर सपोर्ट एरिया है 28,200 से लेकर 28,400 डॉलर के आसपास हम मामला यहाँ पर देख सकते हैं। तो अगेन अब यहाँ पर आप शॉर्ट ओपन कर सकते हैं स्टॉप लॉस 29,600 डॉलर के आसपास लगा के। एक ट्रेड दे रहा हूँ, छोटा सा ट्रेड 28,900, 29,000, 29,100, 200 डॉलर से पार्ट वाइज आप एंट्री लेके टारगेट देख सकते हो twenty eight thousand four hundred, twenty eight thousand two hundred तक भी यहाँ पर वीक लग सकते हैं। तो 600 डॉलर का मूवमेंट आएगा और स्टॉप लॉस काफ़ी नज़दीक है अपना, ज़्यादा दूर नहीं है। मतलब कि यहाँ पर देखें तो लॉस भी सात आठ परसेंट का है लोएस्ट लेवरेज के साथ, और प्रॉफिट देखें तो बारह तेरह परसेंट के आसपास का प्रॉफिट है। अब यहाँ पर हम डेली टाइम फ्रेम के अंदर देखेंगे तो आपको ध्यान से समझ में आएगा, कोई भी एनालिसिस कर सकता है। मार्केट ही अपने ट्रेंड के हिसाब से चलता है। मैं बार बार कह चुका हूँ कि ट्रेंड कुछ इस तरीके से चल रहा है। यहाँ पर ये जाना चाहिए था चालीस हज़ार डॉलर, बट कभी कभार ऐसा भी होता है मार्केट बीच में से एक आध बार घूमती है। जैसे कि हम ऊपर भी थे तो भी एक बार मार्केट घूमी थी। मैं आपको बताता हूँ कि मार्केट जब चौबीस हज़ार डॉलर गई थी, वहाँ पे गिरना स्टार्ट हुई थी, हमें लगता था कि मार्केट यहाँ पर इस पॉइंट को कनेक्ट करेगी, बट कनेक्ट किस हिसाब से किया, अगेन एक बार ऊपर गई और फिर कनेक्ट किया, तो यहाँ पर ऐसे लुटा दिए और फिर जाके इस पॉइंट को कनेक्ट किया, भले थोड़ा घुमाया बट कनेक्ट यहाँ पर भी यहाँ पर ही हुआ है। तो अगेन ऊपर ऐसा हुआ था तो नीचे भी हो सकता है कि मार्केट ऊपर तो जाना चाहती थी, ज़्यादा लॉन्ग ओपन हो गए तो अगेन यहाँ पर सपोर्ट लेके फिर मार्केट ऊपर जाए। मैं ऑलरेडी काफ़ी टाइम से आपको बता चुका हूँ कि मार्केट काफ़ी बार ऐसे घूमती भी है। अब ध्यान आपको यहाँ पर रखना और यहाँ पर भी आपका अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी बनेगा। अभी के लिए आप शॉर्ट ओपन कर सकते हो। मार्केट एक ना एक बार मुझे लगता है कि एक वीक नीचे मारेगा, वो हो सकता है twenty eight thousand two hundred, twenty eight thousand four hundred dollar के आसपास। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। एक मेजर लेवल पे हम एक ऑलरेडी एनालिसिस कर चुके हैं जो कि गोल्डन क्रॉस बन रहा है थ्री डे टाइम फ्रेम के अंदर। एक बार आप भी चेकआउट कर सकते हैं, हमारा प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं कि मार्केट के अंदर बुल रैली के दो इंडिकेशन, वो वाला टाइटल था, वो जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। वो एक लंबे टाइम फ्रेम के अंदर एनालिसिस था और ये आज का शॉर्ट टर्म एनालिसिस है।